हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं एकदम नई अनोखी सी अंडे की रेसिपी। आज हम बनाएंगे पानी में अंडा। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कैसे बनाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ कुछ अंडे। एक मिक्सिंग बॉल में इन अंडों को हम फोड़ लेंगे। सभी अंडों को एकदम अच्छे से फोड़ लेना है। बस एक ही रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा कि कैसे हमने पानी में अंडा बनाया है। लीजिए, मैंने सभी अंडों को अच्छे से फोड़ लिया है। अब हम इन अंडों में मिक्स करेंगे हाफ छोटी चम्मच नमक। नमक आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा और हाफ छोटी चम्मच काले मिर्च पाउडर। इनको हम अंडों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मैंने इन्हें मिक्स कर लिया है। अब हम गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाते हैं। उसमें हम डाल देंगे एक कप पानी। जब पानी हमारी थोड़ी गर्म हो जाए, जब उसमें थोड़ी सी उबाल आ जाए, तब हम इसमें डाल देंगे अपने अंडों का घोल। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है, तो आप इस तरह अंडों को एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आपके घर में सभी को पसंद आएगा। हम अंडे को ऐसे ही छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। जब पानी में तीन चार उबाल आ जाएगा तब हम देखेंगे कि अंडे के किनारे चारों तरफ से उठ गए हैं। करछी की हेल्प से हम किनारों को कढ़ाई से थोड़ा अलग कर देंगे चारों तरफ से। अब हम गैस के फ्लेम को लो करेंगे और अंडे को पलट कर दूसरे साइड से भी दो मिनट के लिए पका लेंगे। पलटते वक्त थोड़ा आराम से कीजिएगा क्योंकि ये टूट भी सकते हैं, क्योंकि बहुत ही नरम होते हैं, जल्दबाजी नहीं कीजिएगा, ये बहुत नरम रहते हैं। दो मिनट के लिए अब हम इन्हें पका लेंगे। अब ये अच्छे से पक गए हैं। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इन्हें एकदम आराम से एक प्लेट पे निकाल लेंगे। एकदम आराम आराम से कीजिएगा ये प्रोसेस। बहुत ही हमारे अंडे नरम है इस स्टेज पर, तो टूट भी सकते हैं, तो इसीलिए आप थोड़ा ध्यान रखिएगा और आराम आराम से कीजिएगा। अब जो थोड़े बहुत टुकड़े हमारे पानी में रह गए हम उन्हें भी निकाल लेंगे और इस पानी को फेंकिएगा नहीं क्योंकि हम इसका इस्तेमाल सब्जी में आगे करने वाले हैं। हमने अंडे को थोड़ा ठंडा कर लिया है। देखिए हमारे अंडे कितने फ्लफी हो गए हैं। आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है और साथ में बहुत हेल्दी भी होता है। तो चलिए आगे की प्रोसेस की तरफ चलते हैं। अब हम, अब हम तैयार कर लेंगे अपने मसाले। एक मिक्सिंग बॉल में मैंने लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच के करीबन धनिया पाउडर, हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और हाफ छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। सारे बेसिक मसाले हमने लिया है और इन सभी को हमने एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इन मसालों में हाफ कप पानी डालकर मसालों को फूलने के लिए छोड़ देंगे। इस तरह से अगर आप पाउडर मसालों का इस्तेमाल करेंगे ना तो आपकी सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी।
हमारे अंडे भी एकदम अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब हम इन्हें पीसेस में काट लेंगे। मैं इन्हें चौकोर शेप में काट ले रही हूँ, जिससे ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेंगे जब हम सब्जी बनाएंगे। तो आप अपने हिसाब से कोई भी शेप इन्हें दे सकते हैं। मुझे ये चौकोर शेप ही अच्छा लगता है तो मैंने इन्हें स्क्वायर शेप में ही काट लिया है। देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं, एकदम आराम से निकल जा रहे हैं। मैं आपको इनकी थिकनेस दिखाती हूँ। देखिए इनकी टेक्सचर, इसका थिकनेस देख कर ही मन कर रहा ना कि बस खा ले। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही हेल्दी है, तो आप आराम से इसे खा सकते हैं। तो चलिए हम अब आगे की तरफ चलते हैं। मैंने सभी को पीसेस में काट लिया है। देखिए कितने अच्छे से ये लग रहे हैं देखने में। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई गैस पर चढ़ा देंगे और उसमें हम दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए ना सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करें, उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम क्या करेंगे, जब हमारा तेल गर्म हो जाए तब हम एक एक करके इन अंडे के पीसेस को इसमें डाल देंगे और इन्हें फ्राई कर लेंगे। एक तरफ से हमारे अंडे के पीसेस पक गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इन्हें पलट कर दूसरे साइड से भी पका लेंगे। देखिए कितने अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं ना, ये बहुत जल्दी पक जाते हैं। अब दूसरे साइड से हम इन्हें थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। अब लीजिए हमारा दूसरा साइड भी एकदम अच्छे से पक गया है। देखिए इसका कलर कितना खूबसूरत सा कलर आया है। अब हम इन्हें क्या करेंगे, एक प्लेट में निकाल लेंगे। पकाते पकाते मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाई और इसमें से मैंने एक पीस खा ही लिया। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से एकदम नरम बने थे, बहुत ही टेस्टी लग रहे थे। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं। मैंने सभी अंडे के पीसेस को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें हम दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच साबुत जीरा, एक सूखी लाल मिर्च और एक तेज पत्ता। जब ये तीनों अच्छे से चटक जाए तब हम इसमें डाल देंगे दो स्लाइस किए हुए प्याज और प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और इन्हें भी एकदम अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से इन्हें पका लीजिएगा, अदरक लहसुन बहुत ही अच्छे से पक जाने चाहिए। ये बहुत ही अच्छे से भून गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे अपना रेडी किया हुआ मसाला और इन्हें भी एकदम अच्छे से हम भूनेंगे। मसाले हमारे जल ना जाए इसीलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे। मसालों को हमें एकदम अच्छे से भून लेना है। एकदम स्लो फ्लेम पर, मीडियम फ्लेम पर मसालों को भूनिएगा। जितने अच्छे मसाले भूनेंगे ना उतना ही टेस्टी आपका सब्जी बनेगा। जब तक कि मसाले तेल ना रिलीज़ कर दे तब तक हमें इन्हें भूनना है। देखिए हमारे मसालों से तेल रिलीज़ होने लगा है। देखिए हमारे मसाले एकदम अच्छे से भून गए हैं। अब हम इसे स्टेज पर डाल देंगे एक मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक स्वाद अनुसार डालिएगा।
इन्हें भी हम दो मिनट के लिए एकदम अच्छे से भून लेंगे। देखिए हमारे मसाले एकदम अच्छे से भून गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे अंडों का पानी, जिससे हमने अपने अंडों को पकाया था। इन्हें अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे और इन्हें ढक कर दो मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट बाद हम देखेंगे इसमें एक अच्छा सा उबाल आ गया है। हम इसे थोड़ी देर चला लेंगे। देखिए हमारा ग्रेवी का टेक्सचर अभी थोड़ा पतला है, इसे हम थोड़ी देर और पकाएंगे। अब हम इसमें क्या करेंगे, अपने अंडे के पीसेस को इसमें डाल देंगे। एकदम अच्छे से हम इन्हें डाल देंगे और एकदम अच्छे से हम इन्हें थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लेंगे, जिससे ये ग्रेवी में एकदम अच्छे से डूब जाए। अब हम इन्हें ढक कर थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। जब हम इसमें ढक्कन हटाएंगे ना तो देखेंगे कि हमारे मसाले एकदम अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ छोटी चम्मच गरम मसाला और इनको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ग्रेवी का टेक्सचर क्या ज़बरदस्त दिख रहा है ना, कलर भी बहुत प्यारा आया है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे कटे हुए धनिया पत्ता। लीजिए हमारा anda curry एकदम रेडी है। एकदम नए अनोखी तरीके से हमने इस नए अंदाज में anda curry बनाया है। आप इसे रोटी चावल सभी के साथ खा सकते हैं, ये सभी के साथ ही बहुत टेस्टी लगता है। तो I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिए और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।